बाली का वधू पार्ट टू दिन बीटते गए और शर्मन भी वक्त के साथ रानी के बारे में भूलता गया एक रोज उसके पास इसके बाबा का फोन आया और विजे ने शर्मन को घर आने के लिए बहुत जित की और वह घर लोटता है मगर वह इस बात से अंजान था कि उसी दिन सीता भी उसके घर पर थी शर्मन सीता को देख कर चौंग गया था सीता भी अब थोड़ी थोड़ी बड़ी हो रही थी सीता शर्मन को देखती ही जाकर फिर से उसके हाथ पकड़ लेती है सीता की दूसरे हाथ में दोनों की शाधी की तस्वीर थी मेरा कुड़ा बाबू शर्मन बिचारा बेबस था और वह दोनों की रिष्टे को अपना लेता है जैसे जैसे समय बीटता गया शर्मन जब भी घर आता वह सीता के साथ बाते करता, खेलता मगर उसे एक चीज अचीब लगती थी शर्मन शाम और कविता से कहता है बाबा आप सीता को स्कूल क्यों नहीं भेजते हैं? स्कूल? हमारे घर की लड़कियां स्कूल वी स्कूल नहीं जाती है पैसे भी कमारा पती को होता है सीता तो घर में बैठ का रोटियां ही तो बनाईगी आप तो अपनी पढ़ाई पूरी करो दामार जी शर्मन की बात किसीने नहीं मानी और सीता को पढ़ाना लिखाना किसीने जरूरी नहीं समझा धीरे धीरे शर्मन शहर से गाउं एक्तम कम आने लगा उधर सीता वक्त के साथ संदर और जवान होती चली गई उसने सिलाई, बुनाई, कढ़ाई सब सीखा मगर पढ़ाई क्या होती है वह आज भी नहीं जान सकी शर्मन का फाइनल एयर में प्रवेश होता है और वहां उसकी मुलाकात पूनम से होती है पूनम पढ़ने में बहुत हुश्यारत और तीज और अडियल सी लड़की थी अपनी बात सही साबित करने के लिए बहस भी कर लेती थी शर्मन पूनम का इतना जबरदस confidence देख कर हिल गया था एक दिन क्लास में पढ़ाते हुए जहां शर्मन सवाल नहीं बता पाता है वहीं पूनम उसकी मदद करती है और ऐसे हो जाती है पूनम और शर्मन की दोस्ती पूनम रूपरंग में भले ही सामान्य थी मगर शहरी में वाले कपड़े और मूसे निकाली गए अंग्रेजी बोली शर्मन को बड़े अच्छी लगती थी पूनम और शर्मन एक साथ ताइम स्पेन करने लगे और धीरे धीरे उनकी दोस्ती इतनी गहरी हो गई कि वह दोनों कॉलेज के बाहर भी साथ दिखाई देने लगे पूनम मुझे सब्जाट में कुछ भी नहीं आता है क्या तुम मुझे पढ़ा दोगी? हाँ हाँ क्यों नहीं? बताओ कब पढ़ना है? कल मेरे रूम पर तुम सुबह ही आ जाना फिर हम पूरे दिन पढ़ाई करेंगे यह सुनकर पूनम शर्मन की ओर देख कर मुस्कुराई और शर्मन पूनम की ओर अगले दिन शर्मन का दर्वाजा खटकता है और वह उसे खोलता है तो सामने पूनम बड़ी स्टाइलिश कपड़ों में हाथ में मोटी-मोटी अंग्रेजी की किताबे लिए शर्मन की ओर देख कर मुस्कुरा रही थी और शर्मन दर्वाजा बंद करते हुए उसे जोर से पटक दीता है यह देख पूनम को चिड़ होती है शर्मन, फेर इस यूर एटिकेट्स डोर ऐसे बंद करते हैं इधर आओ मैं बताती हूँ और पूनम शर्मन का हाथ पकड़कर उसे दर्वासे को आहिस्ता से बंद करना बताती है शर्मन, पूनम को करीब पा कर थोड़ा नर्वस हो जाता है पूनम शर्मन का चेहरा चूती है अरे डार्लिंग, डोन पिशाए ना पर पूनम हम तो दोस्त है ना दोस्त? सिर्फ दोस्त? ये सुनते ही शर्मन पूनम से लिपड़ जाता है दोनों एक दूसरे को मन से गले लगाती है पूनम मुझे तुम बहुत पसंद हो मैं शादी शुदा हूँ पूनम मगर समझाओते करोप में बाल बिभा हुआ था हमारा मैं बालवर था और वो बालवद हूँ मतलब? पूनम मेरी शादी बच्पन में ही करती गई थी और शर्मन पूनम को सारी कहानी बताता है क्या बहुत सुंदर है वो लड़की? लड़की? लड़की नहीं एक छोटी बच्ची से मेरी शादी कराए गई थी जो भी शायद 16-17 साल की ही होगी हो मैं पूर हनी कितनी परिशान हो तुम कम बेबी इधर आओ और पूनम शर्मन को अपने सीने से लगा लेती है पूनम तुम्हारी फैमिली में कौन है? पागल से माबाप है जिन से मेरी बिंती नहीं और मैं अकेले ही रहती हूँ एकदम बिना रोक टोक के पूनम मैं हमेशा तुम जैसी मौडर्ल लड़की से शादे करना चाहता था तो अब भी कर सकते हो तुम? क्या? पर मैं तो अरे बाबा, वो तो एक अक्सिडेंट था ना शर्मन मुझे प्राक्टिकल चीज़े ही पसंद है जू शादी प्राक्टिकल ही नहीं उसके बारे में क्या सोचना? मा, मैं क्वेसी पानी का खड़ा लेने जा रही हूँ सीता गाओं में सबसी चंचल और सुन्दर लड़की थी जिस पर बहुत से मंचलों का दिल आता था उनमें से एक लड़का सीता को पनघट पर मिलता है और उसकी पानी भरने में मदद करने लगता है छोरी, तुझी क्या लगता है? मुझी कुछ समझ नहीं आता? चुप चाप यहां से चला जा वरना जब मेरे बाबू शेहर सी लोट कर आएंगी न तो मैं उन्हें कहे कर तुझी इस कुए में फिकवा दूँगी यह सुनकर लड़का तुड़ा पीछे हट जाता है बड़ा आया मनचला आशिक लड़के को सीता की अकर रास नहीं आती है कौन सा बाबू सीता? जो शेहर से सालों सालों तक तो वापस भी नहीं आता कहीं आयसा नहो तुझी इधर मायके में बैठकर मटकिया ही भरती रह जा और उधर तेरा बाबू शेहर में मज़ा करता रहे सीता बिचारी भोली भाली थी उस लड़के की बात चुप जाती है और वहें डरते हुए मटकी को वहीं छोड़कर रोते हुए घर लोड़ती है और कविता के पाउं के पास आकर रोती है मा, मेरा कुट्टा मुझी लेने कब आएगा? बताओ न मा, वो आएं के न? कविता ये सुनकर थोड़ा घबरा जाती है हाँ मेरी प्यारी लाड़ो क्यों नहीं आएंगे? जरूर आएंगे? और कविता रोते हुए शाम को जाकर सारी बात बताती है हमारी सीता हर फल बस तमाची के आने का ही इंतजार करती है मैं समधी जी से अभी बात करता हूँ शाम विजे को फोन कर सब बताता है और विजे चिंता में आकर शर्मन के पास फोन करता है शर्मन और पूनम एक साथ बैठे हुए थी शर्मन अपने बाबा का फोन उठाता है शर्मन बेटा आप घर लोटा दुलहम को विदा करके घर लेकर आना है हम ठीक है को तक्ये के नीचे रखकर गुजार दिया था उसकी लिए तो अब भी यह पस कीवल सपना ही था वह जाकर अलमारी में से अपना गुड़ा वाला खिलोना और रानी की ती हुई चूड़िया निकालती है अगले दिन जब शर्मन पूनम को बिना बताये घर के लिए निकल रहा था तब ही अचानक दर्वाजे पर खटखट होती है शर्मन बैग उठाए दर्वाजा खोड़ता है तो सामने पूनम खड़ी थी बहुत प्यारा सूट पहन कर एकदम संसकारी लड़की की तर है पूनम तुम कैसी लग रही हुँ मैं अच्छी लग रही हुँ ना एकदम द चहरा चूम लेता है मैंने फैसला कर लिया है पूनम सर्फ तुम ही मेरी पत्नी बनोगी वो सीता नहीं उसके साथ जो भी हुआ उसमें मेरा दोस्त थोड़ी ही था पूनम और शर्मन एक दूसरे को गले लगा कर खूब प्यार करते हैं उधर सीता खिड़की में बैठकर गा आखे टुक्टुके लगाए हुए थी और ऐसे बैठे बैठे सांच हो जाती है कविता और शाम समझ चुके थे कि शर्मन नहीं आने वाला है कविता खाना लेकर सीता के पास जाती है बिटिया खाना खाले कब तक ऐसे ही बैठी रहे की दमाज ची को आना होता तो अभी तक आ जाते शायद उन्हें आने में अभी और समय है नहीं मा पता नहीं बाबुने खाना खाया भी होगा या नहीं जब तक उनके मूँ में कौर नहीं जाएगा तब तक मैं कैसे खालूंगी एक 17 साल के लड़की के लिए इतना आसान नहीं था यह सब फिर भी सीता बस अपने पती के आने का इंतजार किये जा रही थी अगला दिन होता है सीता के मा बाबा अकली सुभे देखते हैं सीता ने अपना बैक पाक किया था और वहे एक बहु की तरह साड़ी वगेरा पहिन करते यार हो रही थी सीता बेटा ये क्या है मा बाबा चलो अब मुझे विदा कर दो मैं अपने ससुराल जाना चाहती हूँ सीता ये थो क्या मा बाबा जहां मेरी पती का घर है मुझे वही रहना चाहिए कुछ दिनों में बाबो की पढ़ाई पूरी हो जाएगी और फिवो घर नोटाएंगे तब तक मैं अपने ससुराल में रहकर उनके तोर तरीके सीखना चाहती है ताकि उन्हें कभी भी यहना लगी कि उन्होंने किस पागल से शादी कर ली है श्याम आकर सीता को गले लगाता है देखा कभीता हमारे ननी सी चडिया कभी ती बढ़ी हो गए कि अब अपना घोसला खुदी बनाने को जा रही है उन दोनों की आँखे भर जाती है और कभीता और श्याम सीता को गाड़ी में बिठा कर उसके ससुराल छोड़ कर आते हैं ससुराल वाले सीता को देख कर बढ़ा खुश होती है और सीता अपने ससुराल में पहुच जाती है उसके सास ससुर ने उसका और शर्मन का कमरा बढ़ा ही सुन्दर सा बनाया था सीता शर्मन के बारे में सब चानने की कोशिश करने लगी एक दिन घर के आगे एक काड़ी रुखती है रेखा बाहर चौक में ही काम कर रही थी और वह गाड़ी से शर्मन को बाहर आता देखती है अरे शर्मन के बापो ये देखो हमारा लला घर लोट आया है विजे बड़ा खुश होकर शर्मन को लेने बाहर आता है सीता भी शर्माई हुई अपने कमरे की खिड़की में से ही शर्मन को देख रही थी माबाबा अब मैं आपके पास ही रहने आ गया हूँ ये तो तू बहुत अच्छी बात बोला है चोड़े अब हम बोड़े माबाब से अकेले नहीं रहा जाता नहीं माबाबा अब आपको अकेले नहीं रहना पड़ेगा आपकी बहु है न वो आप सब समाल लेगी विजे और रिखा ये सुनकर बड़ी ही खुश होते हैं अरे बिटिया जरा बाहर तो आना सीता ये सुनते ही पायल की चंचनाहट के साथ अपने चोटे-चोटे कदम धीमे-धीमे बढ़ाती हुई बाहर की और बढ़ रही थी तभी गाड़ी के भीतर से आवाज आई ये स्टैक मैं अभी आई और गाड़ी के अंदर से लाल साड़ी पहने हुए पूनम बाहर निकलती है और बाहर आकर शर्मन का हाथ पकड़ लेती है दोनों एक दूसरे की और देखकर मुस्कुराते हैं पूनम और शर्मन एक साथ बैठे हुए थे शर्मन कैसा हो अगर तुम मुझे अपने घर की बहु बना कर ले चलो मगर सीता और वो शादी शादी is my foot वो सब तुम्हारे स्टैंडर्ट से मैश नहीं कर पाएगा शर्मन और प्यार तो तुम मुझसे करते हो न और जिस रिष्टे में प्यार होता है वही निभाया जाता है शर्मन हाँ बहुत करता हूँ ठीक है पूनम अब तक बहुत हुई लुकाची भी हाँ मैं तुम्हें घर लेका जाऊंगा और घरवालों से बात करूँगा कि सीता को भी अब आगे बढ़ने दो और कहीं और उसकी शादी करा दे पूनम यह जानकर बड़ी खुश हुई शेमन बेटा यह सब क्या है बाबा यह पूनम है कॉलेज में मेरे साथ सालों से पढ़ती थी फिर हमने नौकरी भी साथ करी मैं और पूनम एक दूसरे को बहुत प्यार करते हैं और शादी करना चाहते हैं उधर सीता बाहरा कर लिए सब सुन लेती है उसके हाथ में आरती की जो थाल थी वे सत्मे में नीचे किर जाती है और उसमें रखा कुम-कुम छटकर सीता की मांग में भिखर जाता है जहां एक और सीता की मांग में शर्मन के नाम का सिंदूर था वहीं दूसरी और उसकी आखों में शर्मन के दिये हुए मोती से आसो भी सच चुके थी सीता बिना कुछ बोले बस पूनम की और देखकर रोती है पूनम सीता की और देखकर मौ बनाती है देखिये बासका वदु की इस कहानी में कैसे एक लड़की को जो अपना सारा जीवन अपने पती के नाम कर चुकी है वे कैसे अपने शुरू होती शादिशुता जिन्दगी के इस तुफान से लड़ती है